हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एंशिएंट इंडियन एम्पायर के बारे में। Indian civilization, Indus valley civilization, Vedic philosophy या Vedic period and Pax Mauryan यानी कि माइटी mauryan एम्पायर। अच्छा दोस्तों, india जो वर्ड है एज इट इज़ ये खुद निकला है इंडस रिवर से, और इवन जो वर्ड हिंदू या हिंदुस्तान है ये भी वर्ड सिंधु से निकले हैं। अच्छा, अब सिंधु जो है ये संस्कृत ज़बान का लफ्ज़ है जो कि दरियाए सिंध को डिनोट करता है, और सिंधु से मुराद ऐसे लोग या ऐसे रिहायशी थे जो कि दरियाए सिंध के आसपास रहते थे। तो बाद में सिंधु से कन्वर्ट हिंदू हो गया और hinduism या sanatan dharam इस जगह का प्रेवेलेंट रिलीजन था, इसलिए हिंदू उन लोगों को कहने लग गया जो कि hinduism को फॉलो करते थे। जो ये प्लेस india है ये दुनिया के तीन एंशिएंट रिलीजन्स की जगह है, hinduism, jainism, buddhism और एक रिसेंट रिलीजन buddhism भी यहाँ पर परवान चढ़ा। दोस्तों, अगर प्री history की बात की जाए india की, तकरीबन तिहत्तर हज़ार साल से लेकर पचास हज़ार साल पहले तक कुछ ह्यूमन जो हैं वो माइग्रेट कर कर india आए थे। अच्छा दोस्तों, होमोसेपियंस जो हम लोग हैं, हमारे एंसेस्टर्स थे होमो हाइडलबर्गेनेसिस। india के अंदर जो लोग माइग्रेट कर कर आए थे दे वर होमो हाइडलबर्गेनेसिस, एंड ये जो डिसेंड किए थे होमो इरेक्टस से किए थे। होमो इरेक्टस से निएंडरथल्स जो थे वो आगे इवॉल्व होकर गए थे यूरोपियन साइड के ऊपर, जबकि हमारी तरफ आए थे हाइडलबर्गेनेसिस, जिससे फिर आगे हम लोग मजीद इवॉल्व होकर निकले हैं। तकरीबन बारह हज़ार साल पहले देखी जाती थी एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन, और इसी के चलते सेवन थाउजेंड बिफोर क्राइस्ट के अंदर india के अंदर भी प्रॉपरली सोसाइटीज़ बनना शुरू हुई और सिडेंट्री लाइफस्टाइल जो है वो परवान चढ़ा। अच्छा दोस्तों, हमें पता है कि एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन से पहले हंटर गैदरर लाइफस्टाइल था। हंटर गैदरर में क्या करते थे कि शिकार करते थे और बाद में उस शिकार को जमा कर कर खाना खाते थे या अपना गुजर बसर करते थे, और इस वजह से कभी भी एक स्मूथ सिडेंट्री रुकी हुई ज़िंदगी जो है नहीं हो सकी और कम्युनिटीज़ आबाद नहीं हुई। जब एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन या ग्रीन पेस्टोरल रेवोल्यूशन के बाद इंसान को पता चला कि एक सीड से एक प्रॉपर जो है खेत बनाए जा सकते हैं, फसल उगाई जा सकती है, तो इंसान ने जो अपना हंटर गैदर लाइफस्टाइल था उसे अबेंडन किया और एग्रीकल्चरल जो लाइफस्टाइल है इसको अडॉप्ट कर लिया। अब इस एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन के अंदर क्योंकि जो खेत होते थे, जो फार्म्स होते थे, इनको बाकायदा तौर के ऊपर इनकी केयर करनी पड़ती थी, इनकी देखभाल करनी पड़ती थी, इसके चलते सीडेंट्री लाइफस्टाइल जो है वो प्रमोट हुई। Due to this agricultural revolution Indus valley civilization भी इस एरिया के अंदर, इस इंडियन रीजन के अंदर जो है वो परवान चढ़ी नियरली सेवन थाउजेंड बिफोर क्राइस्ट। अच्छा दोस्तों, अगर मैं कुछ फीचर्स की बात करूं indus valley civilization के, तो सबसे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि प्रॉपर ट्रेड होती थी indus valley के लोगों की मेसोपोटामियन एंड बेबीलोनियन civilization के साथ। एतजाज़ हसन अपनी किताब द इंडस सागा के अंदर बताते हैं कि जो इंडस civilization के मर्चेंट्स थे इनकी बाकायदा एक्सेस थी with Euphrates and Tigris markets, यानी कि जो दजला और फरात हैं इनके जो बाजार थे यहाँ के ऊपर बाकायदा तौर पर अशिया जाती होती थी indus valley civilization से। जो कॉटन था इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा देखा जाता था और प्रॉपर तौर के ऊपर जो टेक्सटाइल्स हैं, कपड़े हैं, ये कॉटन के बना करते थे।
जो सीवरेज सिस्टम या ड्रेनेज सिस्टम था वो आउट शेडो करता था उस वक्त के किसी भी कंटेम्प्रेरी सिस्टम को, ख्वाह वो रोम का सिस्टम हो या ग्रीस का सिस्टम हो। सबसे बेहतरीन तरीके का जो आ, हम लोग कह लें ड्रेनेज का सिस्टम है वो indus valley civilization के अंदर देखा गया था। इवन जो गलियां थी वो प्रॉपर 90 डिग्री यानी कि राइट एंगल के ऊपर बनाई जाती थी और बहुत ही सिमिट्री के साथ जो है वो कॉलोनीज यहाँ आबाद थी। जो घरों का स्ट्रक्चर था indus valley civilization के दौर के अंदर वो जिस तरह साउथ एशिया का नॉर्मली होता है उसी तरह का था। आगे की जानिब एक सहन है, पीछे कुछ कमरे हैं और जो वॉशरूम है या किचन है वो अलहदा है। अच्छा, ये जो अटैच्ड बाथ का कंसेप्ट है ये इस साउथ एशिया के अंदर वेस्ट से बोरो किया गया है। अच्छा, एक टेक्निक जो है उस वक्त अपनाई गई थी indus valley civilization के अंदर ताकि घरों को ठंडा रखा जा सके, and that was the wind catcher technique. अब इसमें होता क्या था कि दो स्ट्रक्चर्स टाइप इरेक्ट किए जाते थे एक छत के ऊपर, एक साइड से हवा आती थी और वो घर को ठंडा करती थी और दूसरी साइड से वो एग्जॉस्ट होकर बाहर चली जाती थी। तो ये काम करता था ताकि पूरा जो घर है वो ठंडा रहे। एक और अगर मैं आपको मज़ेदार यहाँ पर फैक्ट बताऊं वो ये कि जो ईंटें इस्तेमाल होती थी indus valley civilization के अंदर उनका साइज था seven multiply by fourteen multiply by twenty eight centimetres, यानी कि ये तकरीबन वही साइज़ है जो आज भी ईंटों का होता है। अच्छा, इस पर्टिकुलर साइज़ की खासियत क्या है? वो ये कि मैं एग्जांपल आपको देता हूँ कि ये एक किताब है, आजकल की जो ईंट है या उस वक्त की भी जो ईंट थी उसका साइज़ यही इसी के बराबर था। इसका फ़ायदा ये होता है कि ईजीली एक हाथ के अंदर जो है वो ईंट आ सकती थी और जो दूसरा हाथ था वो कोई भी टूल और उठा सकता था। तो वो जो indus valley के लोग थे, indus valley civilization के लोग थे, वो आज से इतने साल पहले भी ये बात जान गए थे कि ईंट का जो साइज़ है वो यही होना चाहिए जो अब हम लोग इस्तेमाल करते हैं। One more astonishing feature of Indus Valley Civilization is that कि उस वक्त मदर शाही निज़ाम था, यानी कि मैट्रियार्कल सोसाइटी थी and mothers were the head of families, जिसको बाद के अंदर जब Aryans ने invasion की सब कॉन्टिनेंट के अंदर और एक नया इधर इन्होंने कह लें अपना culture जो है वो बनाया और जो इंडियन डाइवर्स culture था उसको ख़त्म कर दिया, उसको डिस्ट्रॉय कर दिया, तो उसके बाद फिर मैट्रियार्कल सोसाइटी से पैट्रियार्कल सोसाइटी कन्वर्ट हो गई। जो आजकल की एक हमारी रस्म है जो अभी भी I guess india और पाकिस्तान में चलती है, जूता छुपाई की रस्म, इसमें होता यह है कि जो लड़का होता है, जो ग्रूम होता है, उसका जूता छुपा लिया जाता है और उसे उसकी एक कीमत अदा करनी पड़ती है दुल्हन की बहनों को, ताकि वो उस दुल्हन को अपने साथ घर लेकर जा सके। या अक्सर होता है कि जब दूल्हा शादी हॉल में एंटर हो रहा होता है तो उसे रोक लिया जाता है कि वो पहले एक कीमत अदा करेगा, उसके बाद उसे आने दिया जाएगा। ये जो रस्में हैं ये स्टार्ट इसी तरह हुई थी कि ये शो कराती थी कि जो वुमन है, जो ब्राइड है या जो दुल्हन है वो सुप्रीम है या वो सुपीरियर है। जो ऑर्डर ऑफ सिटी की अगर हम बात करें तो indus valley civilization के टाइम के अंदर किंग्स या मोनार्क्स जो थे वो रूल नहीं करते थे, बल्कि जो पादरी होते हैं, जो प्रीस्ट्स होते हैं, ये रूल किया करते थे और इनके साथ सम सॉर्ट ऑफ डिविनिटी भी अटैच की जाती थी। मोस्टली जो खुदा थे indus valley civilization के वक्त के अंदर जिनको ये मानते थे वो फेमिनिन नेचर के थे, यानी कि शक्ति माँ हम सुनते हैं, इंदिरा माँ हम सुनते हैं, दीज वर फेमिनिन गॉडेसेस जिनके अंदर ये बिलीव रखते थे indus valley civilization के लोग। जो भी प्रोडक्शन होती थी उसकी जो सरप्लस अमाउंट थी वो खुद ब खुद जो प्रोड्यूसर्स थे या मैन्युफैक्चरर्स थे वो स्टेट को देते थे ताकि स्टेट जो है वो आम आवाम की वेलफेयर के लिए उसको खर्च करें। अच्छा, डी डी कोसंबी ने अपनी किताब the culture and civilization of ancient India के अंदर बोला है कि जो लोग थे indus valley के ये वायलेंट नहीं थे और इन्हें इतना वायलेंस का पता भी नहीं था। इवन जो इनके पास हथियार थे वो भी कोई ख़ास अच्छे नहीं थे और जो स्मीयर्स इनके पास थे, जो नेज़े जी मारते थे, वो इतने कमज़ोर थे कि वो पहले ही टक्कर के ऊपर टूट जाएं और किसी भी किस्म की तलवारें जो हैं वो नहीं देखी गई थी indus valley civilization के अंदर। तो people were not much violent. अच्छा दोस्तों, अगर अब हम बात करें कि डिक्लाइन कैसे देखना पड़ा इस civilization को, तो उसके पीछे प्राइमरली थ्री फैक्टर्स हैं। नयनजोत लहिरी अपनी किताब the fall and decline of Indus civilization के अंदर लिखती हैं कि क्लाइमेट चेंज जो है इसको प्राइमरीली जो है या मोस्ट प्रोबेबल कॉज बताया जाता है indus valley civilization का, क्योंकि ये जो civilization थी ये दरियाए सिंध कि हम लोग कह लें नुकरों के ऊपर आबाद थी, उसके साथ आबाद थी, तो जब भी फ्लडिंग देखी जाती थी उसकी वजह से ये जो civilization है ये बहुत इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ता था। जो ये प्रोड्यूस करते थे, जो फार्म्स होते थे वो तबाह हो जाते थे और उसकी वजह से कहत साली जो है वो आ जाती थी। This is considered to be one of the most probable reasons या Causes या फैक्टर्स ऑफ द डिक्लाइन। इसके अलावा कहा जाता है कि जो इनकी ट्रेड थी जिसके ऊपर ये बहुत ज़्यादा हम कह लें कि रिलाई करते थे विद mesopotamia एंड babylonia, वो कट ऑफ हो गई थी। ये भी एक रीज़न हो सकती है। या फिर जो रेडिकल हम लोग कह लें ऑथर्स हैं, जिस तरह के मैक्स म्यूलर जर्मन फिलोसोफर थे और उन्होंने बहुत ही इन डेप्थ पढ़ा था संस्कृत लिटरेचर को, तो उनके हिसाब में वो ये कहते हैं कि जो Aryans हैं जब वो आए थे इस सब कॉन्टिनेंट में तो उन्होंने आकर इन सिविलाइजेशंस का तख्ता उल्टा था या उन्होंने किरदार अदा किया था इन सिविलाइजेशंस को डिसमेंटल करने में। अच्छा दोस्तों, अगर अब हम Aryans की बात करें तो ये वो लोग थे जो कि सेंट्रल एशिया में रहते थे around four to five thousand years ago. जब वहां पर पॉपुलेशन बढ़ गई तो इन्होंने अपनी जो सरप्लस पॉपुलेशन थी उसको माइग्रेट करवाना शुरू कर दिया और जो लोग थे वो हम लोग कह लें बेहतर रिसोर्सेज की तलाश में डिफरेंट साइड्स पर माइग्रेट करने लग गए। जो ईस्टवर्ड्स माइग्रेट कर कर आए उन्हें इंडो Aryans कहा जाने लगा, जो वेस्टवर्ड्स माइग्रेट कर कर गए उन्हें ग्रेको Aryans कहा जाने लगा। जो इंडो Aryans थे ये आकर आबाद हो गए Persia and Pakistan, present day Pakistan के कुछ इलाकों में, यानी कि हम लोग कह लें नॉर्दर्न india के अंदर। और ये खैबर पास जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, जो कि कनेक्ट करता है पाकिस्तान को सेंट्रल एशियन स्टेट्स के, के साथ वाया अफगानिस्तान, उसके थ्रू इधर आए और इन्होंने जो इनका culture था उसको मतलब बहुत जल्दी फैलाना शुरू किया और जितने भी छोटे छोटे india के डाइवर्स कल्चर्स थे उनको एब्जॉर्ब कर लिया। अच्छा, अब Sanskrit was the language of Aryans और Aryans ने अपनी इस लैंग्वेज का फ्यूजन किया जो लोकल ट्रेडिशंस या कल्चर्स थी, और इनके फ्यूजन से हम कह लें कि vedic philosophy बनी या हिंदू philosophy बनी और हिंदू मजहब जो है वो आगे मजीद प्रॉस्पर किया। दोस्तों, indus valley civilization के डिक्लाइन के बाद एंड Aryans के एडवेंट के बाद जो वक्त आता है उसे बोला जाता है नॉर्मली Vedic period, और उस वक्त की जो philosophy है उसे बोला जाता है vedic या हिंदू philosophy. अब Vedic period के अंदर जो सोसाइटी थी that was divided in four कास्ट कह लें, जो नॉर्मली जिसे वर्ना सिस्टम बोला जाता है या जो कास्ट एंड क्रीड सिस्टम है। नंबर वन ब्राह्मण्स जो कि या तो पादरी होते थे या तो स्कॉलर्स होते थे। उसके बाद केशत्रिया जो कि वॉरियर्स होते थे, फिर वेद यानी कि जो लेबरर्स हैं, मर्चेंट्स हैं, और आखिरी के ऊपर आते थे शूद्र। अच्छा दोस्तों, sanatan dharam जिसको hinduism भी कहा जाता है, इसके बारे में मैं आपको एक और बात बताऊं, vedic पीरियड की हम बात कर रहे हैं तो sanatan जो वर्ड है इसका लफ्जी मायने है इटर्नल। अब लाजमी नहीं है कि sanatan dharam सिर्फ hinduism ही है या हिंदू ही इसको कहें कि जी वी आर सनातनीज। अब कोई भी मज़हब, जितने भी दुनिया के तमाम मज़ाहिब हैं, वो यही क्लेम करते हैं कि हम हमेशा से हैं और हम हमेशा तक रहेंगे, यानी कि तमाम मज़हब जो हैं वो अपने आप को sanatan कह सकते हैं। और एक और मैं मिथ डिबंक करूं इधर, हम लोगों को ये लगता है कि जो hinduism है ये पॉलीथीस्ट रिलीजन है और जितने भी मोनोथीस्ट रिलीजन्स हैं ये सिर्फ हम लोग कह लें कि यानी कि सेमेटिक रिलीजन है, यानी कि islam, जूडाइज्म या क्रिश्चियनिटी। हालांकि ऐसा नहीं है। hinduism या sanatan dharam जो है ये भी एक मोनोथीस्ट रिलीजन है। वैसे इसे मोनोथीस्ट भी कहा जा सकता है, पॉलीथीस्ट भी कहा जा सकता है, क्योंकि as per the text God जो है, जो सुप्रीम गॉड है वो एक ही है, जो है brahma. अब ऋग्वेद 1.164.46 के अंदर लिखा हुआ है कि the truth is only one, the wise call it by many names, यानी कि जो सच है, जो हकीकत है, जो सत्य है, वो सिर्फ एक ही है। तो इस हमें ऋग्वेद से पता चलता है कि hinduism या sanatan dharam भी एक मोनोथीस्ट रिलीजन है। हालांकि वैसे इस पर एक डिबेट, काफ़ी लंबी डिबेट है कि मोनोथीस्ट है या पॉलीथीस्ट है, लेकिन एट्रीब्यूट जो इससे नॉर्मली किया जाता है वो है कि ये पॉलीथीस्ट रिलीजन है। हालांकि एज पर ऋग्वेद देखा जाए तो ये मोनोथीस्ट रिलीजन है। ये vedic period ही था जिसके अंदर sanatan जो लिटरेचर है वो फैला, जिसमें रामायण है, महाभारत है और उसके अलावा भगवत गीता है। अच्छा, सिक्स्थ सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट के अंदर कुछ रिफॉर्मर्स महावीरा और गौतम सिद्धार्थ बुद्धा की तरह के जो लोग थे वो उभरे और इन्होंने इस मेन स्ट्रीम sanatan dharam से थोड़ा सा हम कह लें कि डिफरेंट रिलीजन जो है वो स्टार्ट किया, अपना स्टार्ट किया। महावीरा जो था उसने सारा जो एम्फेसिस था वो इंडिविजुअल के ऊपर रखा, एंड सिमिलरली जो गौतम सिद्धार्थ बुद्धा थे इन्होंने जो एक philosophy दी निर्वाणा की, कि ह्यूमंस जो हैं वो इस दुनिया में अगर सफरिंग करें तो उसके बाद वो निर्वाणा पा लेते हैं। अब ये जो दोनों हम लोग कह लें डिवीजन्स थी, ये बाद में अलहदा रिलीजन्स बने। एक बना jainism जिसके फाउंडर थे महावीरा और दूसरा बना buddhism जिसके फाउंडर थे गौतम सिद्धार्थ बुद्धा। अच्छा दोस्तों, अगर अब मैं आपको एक एंटीथीसिस के बारे में बात करूं या वो मेरी पसंदीदा philosophy है vedic period की, दैट इज चरवाका। अब चरवाका जो है ये एक philosophy है, एक एंटीथीसिस है। अच्छा, इसे वैसे नास्तिक कहा जाता है hinduism के अंदर, क्योंकि वो इसे कंसीडर करते हैं कि ये जो है अगेंस्ट रिलीजन है। ये पेश की थी बृहस्पति ने। अब बृहस्पति ने कहा कि दुनिया जो है ये एग्जिस्टेंशियलिस्ट दुनिया है या मटेरियलिस्टिक दुनिया है, कि ऑल those things जो कि मौजूद हैं बस वही हकीकत हैं, कोई भी सुपरनैचुरल चीज़ या मीटा ह्यूमन टाइप की चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती। नॉर्मली एग्जिस्टेंशियलिज्म से रिलेट किया जाता है कीर्केगार्ड को, लेकिन अगर ईस्टर्न एग्जिस्टेंशियलिज्म या मटेरियलिज्म की बात करें तो उसके फाउंडर जो हैं वो बृहस्पति थे। अच्छा, as per the founder of this philosophy Brihaspati, वो ये कहते हैं कि जितने भी एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं इनमें जो टॉप एलिमेंट्स हैं, जो टॉप फोर एलिमेंट्स हैं वो हैं एयर यानी कि हवा, फायर यानी कि आग, वाटर यानी कि पानी, सॉइल यानी कि मिट्टी। अच्छा, कदीम यूनानी फिलोसोफर एम्पेडोकल्स ने भी 470 बिफोर क्राइस्ट के अंदर ये चीज़ कही थी कि जो मैटर है that is compose of these four things. वैसे एम्पेडोकल्स को तो बहुत क्रेडिट दिया जाता है उसकी इस philosophy के बारे में, हालांकि देखा जाए तो बृहस्पति ने यही वाली सेम philosophy 600 बिफोर क्राइस्ट में दी थी। दोस्तों, आफ्टर द Vedic पीरियड जो सिटीज थे या अर्बन सेंटर्स थे वो ग्रो कर रहे थे और इसने अट्रैक्ट किया फॉरेन इन्वेजन्स को। After the Vedic period Greco and Persian empires की इन्वेजन्स देखी गई india के अंदर। पर्शिया की जानिब से Cyrus two and Darius one ने तकरीबन 10 साल डिफरेंट टाइम्स के अंदर अटैक किया और जो नॉर्दर्न india था टेक्निकली इस जगह पर कंट्रोल इन्होंने अपना जमा लिया। पर्शिया जो था इसने डोमिनेट करके रखा नॉर्दर्न india को तब तक जब तक अलेक्जेंडर नहीं आया। 330 बिफोर क्राइस्ट के अंदर अलेक्जेंडर ने darius को मात दी, शिकस्त दी और उसके बाद india जो नॉर्दर्न india है यहाँ तक कह लें कि कब्जा करके चला गया अलेक्जेंडर और वो यहाँ से वापसी चला गया। अब जैसे ही अलेक्जेंडर वापसी गया उस वक्त एक इंसान अपने एक साथी के साथ नजर जमाए बैठा था कि उसने पूरे india को दोबारा से यूनाइट करना है। वो इंसान था chandragupta Maurya, the founder of Pax Mauryana या Mauryan dynasty या Mauryan empire. Chandragupta Maurya was the first person जिसने हकीकतन जो india है इसको एक यूनाइटेड india जो आज पेश किया जाता है इसको बनाया था, जो कि कंसिस्ट करता था ईस्टर्न अफगानिस्तान से लेकर वेस्टर्न बर्मा या म्यांमार तक। कुछ एरियाज बीच में नहीं थे, इनके फॉल नहीं करते थे, यानी कि जो ड्रेविडियन एरियाज हैं, जो टॉप साउथ के एरियाज हैं, या जो ईस्टर्न कोस्ट थी कलिंगा की, वो भी बाद में ashoka ने ऐड कर ली थी, लेकिन chandragupta maurya के वक्त में नहीं थी। अच्छा, वैसे ये एक काउंटर नैरेटिव हम दे सकते हैं, जो हिंदुत्व फाशिस्ट लोग हैं वो ये क्लेम करते हैं कि पूरा ये जो है ये सिर्फ हिंदुत्व के अंडर फॉल करता था। This was only in the times of Chandragupta Maurya and that too Afghanistan भी पूरा नहीं था, म्यांमार भी पूरा नहीं था। बहरहाल जैसे ही अलेक्जेंडर वापसी गया, chandragupta maurya ने जंगें लड़ी, लोकल नंदा किंग्स थे उनको डिफीट किया और उसने ईस्टवर्ड्स ट्रेवल किया मगाड़ा की तरफ। अब मगाड़ा का जो किंगडम था या जो एम्पायर था उसका कैपिटल था पटालीपुत्रा। अब पटालीपुत्रा मॉडर्न डे के अंदर है पटना। वहां पर जाकर इन्होंने उनको डिफीट किया और mauryan एम्पायर जो है उसकी बाकायदा बुनियाद रखी इन 321 बिफोर क्राइस्ट। अलेक्जेंडर का सक्सेसर जो था इस रीजन के लिए वो था सेलेसस नेक्टर। उसके पास कंट्रोल था एशिया माइनर से लेकर इंडस तक का। सेलेसस नेक्टर ने कब्जा करना चाहा india के ऊपर और वो फ्रॉम इंडस साइड अटैक करता हुआ आया, लेकिन he was dealt very harshly from Chandragupta Maurya and his army. और उसके बाद एक ट्रीटी देखी गई सेलेसस नेक्टर के दरमियान और chandragupta maurya के दरमियान। उसके चलते chandragupta maurya ने उस सेलेसस नेक्टर से या ग्रीक एम्पायर से एक्वायर कर लिया present day Balochistan, eastern parts of Afghanistan, और टेक्निकली पूरे इस एरिया के ऊपर कंट्रोल chandragupta maurya का ही हो गया। chandragupta maurya के बाद उसका बेटा बिंदुसारा जो था वो हुकूमत के अंदर आया and after him हम कह लें कि द थर्ड या the greatest the third greatest leader of Mauryan dynasty आया ashoka. ashoka जो था when he came to power तो उसके पास अगेन एक बहुत ही वास्ट एम्पायर था, लेकिन वो जो कलिंगा का ईस्टर्न कोस्टल एरिया था वो उसको चुभता था। ashoka ने एक वॉर जो है वो स्टार्ट कर दी अगेंस्ट दैट एम्पायर और बाकायदा तौर के ऊपर एक बहुत ही लंबी और मुश्किल जंग लड़ी गई। जो कलिंगा के लोग थे उन्होंने बहुत ही बहादुरी से मज़ाहमत की रेजिस्टेंस दिखाई और तकरीबन एक लाख लोग मरे। एट द एंड ashoka ये जंग जीत गया और कलिंगा का जो भी इलाका था वो भी mauryan dynasty का ही हिस्सा बन गया। लेकिन इस जंग का बहुत ही बुरा हम कह लें या अच्छा कह लें वो इम्पैक्ट पड़ा ashoka के ऊपर और उसे बहुत ही पछतावा हुआ कि वर्ल्डली गेन्स के लिए, इन दुनियावी जो कुछ गेन्स थे उसके लिए उसने एक लाख लोगों को मारा है या इतने लोगों ने सफ़र किया उस एक की वजह से। उसके बाद वो buddhism की टीचिंग्स के ऊपर निकल पड़ा। अच्छा, chandragupta maurya भी जो थे उन्होंने भी अपनी जो लेटर जो लाइफ है वो एज अ बुद्धिस्ट मॉन्क गुजारी थी और ashoka ने भी अपनी जो लाइफ है लेटर वो एज अ बुद्धिस्ट मॉन्क गुजारी और इसने काफ़ी मोनास्टेरीज बनवाई। इसकी एक एग्जाम्पल तो हमारे पास जो कश्मीर में शारदा पीठ यूनिवर्सिटी है वो भी है, जहाँ पर ये बुद्धिस्ट टीचिंग्स जो हैं वो दिया करते थे। दोस्तों, मैंने ऊपर आपसे बात की थी कि chandragupta maurya उसका एक साथी, एक दोस्त, वो दोस्त कौन था? वो दोस्त था kautilya या chanakya. अच्छा दोस्तों, kautilya या chanakya chandragupta maurya का साथी भी था, उसका कॉन्फिडेंट भी था, उसका चीफ मिनिस्टर भी था और उसका उस्ताद भी था। इन्होंने एक किताब लिखी थी arthrashtra जिसे कहते हैं, या उसको उसके अंदर स्टेट क्राफ्ट के बारे में बताया गया, इकोनॉमिक्स के बारे में बताया गया, मिलिट्री स्ट्रेटजीज के बारे में बताया गया और डिप्लोमेसी के बारे में बताया गया। This text consists of 15 books and 180 chapters, जो कि मोस्टली डील करता है with the king, government departments, laws, specifically civil and criminal laws और डिप्लोमेसी एंड टैक्टिक। chanakya को इंडियन मैकियावेली भी कहा जाता है अक्सर, और ये रिलेट किया जाता है कि जो लेटर ऑन निकोलो मैकियावेली की philosophy थी स्टेट क्राफ्ट को लेकर, वही philosophy chanakya ने भी अपनाई थी पहले ही, और उसी की वजह से नंदा किंग्स जो थे उनको हरा सका था chandragupta maurya. जवाहरलाल नेहरू अपनी किताब ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड history के अंदर लिखते हैं कि kautilya ने arthrashtra के अंदर ही बताया था कि जो लोग सड़कों के ऊपर गंद फेंकते थे या जो कूड़ा अपने घरों का बाहर रखते थे उनके ऊपर फाइन्स जो हैं वो लागू किए जाते थे। उसके अलावा वो ये बताते हैं कि जो एम्पायर था उसके अंदर जो एडमिनिस्ट्रेशन होती थी शहर की, उसकी एक म्यूनसिपल काउंसिल होती थी जिसकी आगे डिफरेंट कमिटीज़ होती थी। छह कमिटीज़ थी जिसके पांच मेंबर ईच थे और ये जो तीस लोग थे ये शहर से ही इलेक्ट कर कर आते थे। तो अगर हम लोग देखें जो लोकल गवर्नमेंट का इंस्टीट्यूशन है वो भी हमें नजर आता है इस mauryan dynasty या mauryan एम्पायर के दौरान। जैसे ही ashoka जो है उसने buddhism की तरफ हो गया और उसकी डेथ के बाद जो mauryan dynasty है ये आहिस्ता आहिस्ता जो है छोटे छोटे डिफरेंट एम्पायर्स के अंदर, जिस तरह कुषाण एम्पायर था उसके अंदर बढ़ गई। उसके बाद दोबारा इस जगह पर गुप्ता जो है गुप्ता dynasty देखी गई, अगेन जिसके फाउंडर chandragupta थे, लेकिन chandragupta maurya नहीं chandragupta, उसके बाद उनके बेटे जो थे, एंड ये एक गुप्ता dynasty चली थी तकरीबन सिक्स सेंचुरी तक। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने कोशिश किया कि मैं आपको Ancient Indian civilization और vedic philosophy के बारे में कुछ बता सकूं। उम्मीद करता हूं आपको समझ आई होगी। Thank you so much.